Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम एक्सरसाइज सेवन भी आपके सामने लेकर हाजिर हैं। ओके बेटा, Selina concise physics class ninth ICSE board के न्यूमेरिकल्स की बात हो रही है। ओके बेटा स्टूडेंट, इस एक्सरसाइज में बेसिकली दो ही क्वेश्चन है आपके न्यूमेरिकल्स। तो इसमें एक सिंपल सा फंडा है, उसको समझ लो। एक फॉर्मूला है बस, जिसकी बुनियाद पे दो क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं। जैसे मान लो बेटा, आपको दो प्लेन मिरर दिया हुआ है और उसके बीच में कोई एक एंगल है थीटा। मैंने क्या कहा, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपको एक प्लेन मिरर कुछ इस तरीके से दिया है, रखा हुआ है, ठीक है। एक प्लेन मिरर कुछ ऐसे रखा हुआ है, ठीक है ना, ऐसे मान लो, चलो ठीक है, यानी मिरर यहाँ, इमेज यहाँ पे बनेगी और यहाँ पे बनेगी। ये एंगल मान लो कितना है बेटा आपका, थीटा है, ठीक है। ऑल्दो मुझे इधर दिखाना चाहिए था लेकिन मैं इधर दिखा दे रहा हूँ। ये एंगल थीटा है और यहाँ पे आपका कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, मान लो कोई एक लड़का खड़ा है। तो इस लड़के की नंबर ऑफ इमेजेस कितनी बनेंगी इन दोनों शीशों में मिला करके, ये चीज़ आपको पता करना है। ये चीज़ पता होगी लेकिन एक फॉर्मूले की बुनियाद पे होगी। फॉर्मूला क्या कहता है आपका, सबसे पहले हम निकालते हैं बेटा एन। एन होता है आपका 360 अपॉन में थीटा। मैंने क्या कहा, अगर मान लो कोई दो शीशा रखा हुआ है, उसके बीच का एंगल थीटा है और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा है, ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ पे एक लड़का बना दिया है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम निकालते हैं एन की वैल्यू। एन होता है 360 अपॉन में थीटा, ठीक है, समझ में आया। अगर मान लीजिए, ठीक है, अब यहाँ पे केस वन लिखने जा रहा हूँ, केस वन। अगर मान लीजिए एन की वैल्यू ऑड आ गई, ऑड तो समझते हो ना बेटा, ऑड उसको कहते हैं जो टू से डिविजिबल ना हो। जैसे मान लो एन की वैल्यू वन आ गई, थ्री आ गई, फाइव आ गई, तो वो सारे नंबर ऑड होंगे। अगर एन की वैल्यू ऑड आ गई तो दो केस बनते हैं इसके अंदर। पहला है आपका एसिमेट्रिकल का, ए सिमेट्रिकल या एसिमेट्रिकली, और दूसरा है आपका सिमेट्रिकली का। ये दोनों, इन दोनों का मतलब क्या होता है बता रहा हूँ, परेशान ना होइए। मैंने क्या कहा, पहला है एसिमेट्रिकली, दूसरा है सिमेट्रिकली का, ठीक है ना। अच्छा, अब सवाल ये आता है बेटा कि एसिमेट्रिकली होता क्या है सर, ये बताइए पहले। तो बेटा एसिमेट्रिकली उस ऑब्जेक्ट को कहते हैं जिसको हम टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड ना कर पाएँ। जैसे अगर कोई भी आप शेप ले लो, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई आड़ा तिरछा ऐसे करके शेप ले लो, अब मैं कहूँ कि इसको चलो टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करके दिखाओ, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। आप इसको कहीं से भी काटो, ये टू इक्वल पार्ट्स में नहीं आ सकता। तो इस ऑब्जेक्ट को आप क्या कहोगे कि ये ऑब्जेक्ट एसिमेट्रिकल है। ये क्या है? ऑब्जेक्ट एसिमेट्रिकल है, ठीक है, समझे ना। ये हो गया एसिमेट्रिकल। जो इर्रेगुलर शेप होते हैं उसको आप एसिमेट्रिकल कहोगे। एसिमेट्रिकल क्यों है? क्योंकि आप किसी भी तरीके से इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते। दूसरा होता है सिमेट्रिकल। जैसे मिसाल के तौर पे ये आपका एक स्क्वायर शेप हो गया, इसको आप यहाँ से काटो तो भी टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा, ऐसे काट दोगे तो भी टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा, डायगनली काटोगे तो भी टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा, ठीक है। अगला आ गया आपका सर्किल, ये भी सिमेट्रिकल है, ठीक है। अगला आ गया आपका ट्रायंगल, ट्रायंगल को बीच से काटो तो भी सिमेट्रिकल है। स्टार, स्टार समझते हो ना, ये सर चीज़ है स्टार आपकी, ये इसको टू इक्वल पार्ट्स, अ, बीच से डिवाइड करो तो भी टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा। तो ये सारे ऑब्जेक्ट क्या हैं, ये हैं सिमेट्रिकली या सिमेट्रिकल, ठीक है। तो अगर आपका ऑब्जेक्ट एसिमेट्रिकल है, समझो मेरी बात, अगर आपका ऑब्जेक्ट एसिमेट्रिकल है तो जो नंबर ऑफ इमेजेस होंगी ना, तो जो नंबर ऑफ इमेजेस होंगी, लिख लो यहाँ पे, अगर आपका ऑब्जेक्ट एसिमेट्रिकल है यानी उसको एसिमेट्रिकली रखा हुआ है, ठीक है, समझना, एसिमेट्रिकली अगर रखा हुआ है यानी उसको, उसको आप टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते, तो उस केस में जो नंबर ऑफ इमेजेस होंगी ना बेटा, उस केस में जो नंबर ऑफ इमेजेस होंगी वो एन के बराबर हो जाएंगी। और अगर सिमेट्रिकली है तो उस केस में जो नंबर ऑफ इमेजेस होंगी, नंबर ऑफ इमेजेस होंगी जो, वो हो जाएंगी एन माइनस वन। बस फ़र्क इतना सा है, समझ लो। दो शीशे रखे हुए हैं, उनके बीच का एंगल है थीटा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम निकालते हैं एन की वैल्यू। एन कैसे निकलेगा? 360 अपॉन में थीटा। अगर 360 अपॉन में थीटा किया और वो आपका ऑड आ गया तो उसमें दो केस बनेंगे, एसिमेट्रिकली, सिमेट्रिकली। अगर आपका ऑब्जेक्ट एसिमेट्रिकली रखा हुआ है यानी उसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते, उस केस में नंबर ऑफ इमेजेस एन आएंगी। अगर आपका ऑब्जेक्ट सिमेट्रिकली रखा हुआ था दो शीशों के दरमियान, दो शीशों के बीच, सिमेट्रिकली समझते हो ना, यानी ऑब्जेक्ट को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है, तो उस केस में नंबर ऑफ इमेजेस क्या होंगी, एन माइनस वन होंगी, ठीक है। ये था केस वन जब एन की वैल्यू ऑड आ रही थी। समझ में आ रहा है ना बेटा? केस टू भी देख लो, केस टू तो सीधा सीधा है।
केस टू क्या होगा बताइए ज़रा। केस वन में एन की वैल्यू ऑड थी, केस टू में एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, इवन हो जाएगी। इवन समझते हो कि नहीं? ऐसे नंबर जो टू से डिविजिबल हो, मिसाल के तौर पे दो, चार, छः, आठ, दस वगैरह वगैरह। ठीक है, अगर एन की वैल्यू इवन है तो उसमें फिर कोई सा भी केस नहीं बनता है, उसमें डायरेक्ट नंबर ऑफ इमेजेस हम लिखते हैं। नंबर ऑफ इमेजेस उस केस में हो जाता है, अगर एन की वैल्यू इवन है कितना हो जाता है, n minus one, that's it. Odd के केस में दो केस बनते हैं, एसिमेट्रिकली सिमेट्रिकली के। इवन के केस में सिर्फ एक केस रहता है, यानी मतलब कि कोई केस ही नहीं रहता है। नंबर ऑफ इमेजेस डायरेक्ट आप क्या लिख देते हो, एन माइनस वन। ये दो फॉर्मूले हैं, ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो आपको ध्यान रखना है। सिमेट्रिकल क्या होता है? ऐसा शेप जिसको आप टू इक्वल पार्ट्स में किसी भी तरीके से डिवाइड ना कर सको। सिमेट्रिकल क्या होता है? जिसको आप two equal, two equal parts में डिवाइड कर सको किसी भी तरीके से। ठीक है ना, समझ गए अच्छे से? ओके, चलिए अब ये वाला क्वेश्चन करते हैं। आसान क्वेश्चन है, देखो सॉल्यूशन कह रहा है state the number of images, number of images बताना है एक ऑब्जेक्ट का जो कि प्लेस किया गया है दो प्लेन मिरर के बीच में, formed in each case when the mirrors are inclined to each other at 90 degree और 60 डिग्री। यानी एक केस में आपका मिरर 90 डिग्री पे रखा है, दूसरे केस में आपका मिरर एक दूसरे के दरमियान में 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। यानी फर्स्ट पार्ट में 90 डिग्री है, सेकंड पार्ट में 60 डिग्री है। निकाल लो, सबसे पहले एन की वैल्यू निकलेगी तो 360 डिग्री अपॉन में 90 कर दोगे, आंसर कितना आएगा, 4। अब देखो एन आपका इवन आया है यहाँ पे, एन आपका क्या आया है, इवन आया है। इवन में नंबर ऑफ इमेजेस कैसे निकलती है, एन माइनस वन करके, तो निकाल लो number of images, number of images कैसे निकलेगी, एन माइनस वन यानी कि फोर माइनस वन कर दोगे, आंसर कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर भी एन की वैल्यू निकालो, एन की वैल्यू क्या आएगी, थ्री सिक्सटी अपॉन में सिक्सटी। ठीक है ना, जीरो से जीरो गया, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स ज़ा, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, लिख लो यहाँ पे सिक्स आ गई। एन आपका क्या है बताओ बेटा, एन आपका क्या है, इवन है ना। इवन में नंबर ऑफ इमेजेस कैसे निकालते हैं, एन माइनस वन करके, तो निकाल लो कि number of images, number of images कितनी निकल आई आपकी, एन माइनस वन यानी कि सिक्स माइनस वन कर दो, आंसर कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। क्लियर है अच्छे से समझ में आया ना। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
देखिए क्या लिखा है, लिखा है an object is placed asymmetrically, पहले में एसिमेट्रिकली प्लेस्ड किया गया है, दूसरे में सिमेट्रिकली प्लेस्ड किया गया है between two plane mirrors, incident at an angle of 50 degree, find the number of images formed. आसान क्वेश्चन है, देखो जो पीछे बता के आया हूँ ना, बस वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगाना है। सबसे पहले तो आप एन की वैल्यू निकाल लो। एन की वैल्यू कैसे निकलती है, 360 अपॉन में थीटा, ठीक है, और यहाँ पे थीटा कितना गिवन है, 50 डिग्री, तो निकाल लेते हैं 360 अपॉन में थीटा की जगह 50 डिग्री रख दो, 0 से 0 गया, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, रिमाइंडर वन बचेगा, पॉइंट लगेगा, 0 बढ़ जाएगा, 10 हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन। अब देखो 7.2 एन की वैल्यू आई है, लेकिन अब जाहिर सी बात है 7.2 तो हम ले नहीं सकते हैं, इसको अप्रॉक्स करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो समझना अप्रॉक्स कैसे करते हैं, इसको राउंड ऑफ करना पड़ेगा या अप्रॉक्स करना पड़ेगा। अगर पॉइंट के बाद वाली गिनती 5 है या 5 से बड़ी है तो जो पॉइंट के पहले वाली गिनती है ना, यानी 7, उसमें आप 1 ऐड कर दोगे। अगर 5 होगी पॉइंट के बाद की गिनती या 5 से बड़ी होगी, लेकिन यहाँ पे 5 से छोटी गिनती है, 2 है, तो आप क्या करोगे, डायरेक्ट 7 लिख दोगे। समझ में आया? अगर 0.5 होता, 7.5 या 7.6, तो आप 7 में 1 ऐड कर देते, यानी 8 हो जाता उस केस में। लेकिन यहाँ पे तो 0.2 है जो कि 5 से छोटा है, 2 जो है 5 से छोटा है, तो यहाँ पे अप्रॉक्स करेंगे तो कितना आंसर आएगा, 7 आएगा, ठीक है। अब देखो एन की वैल्यू आ रही है 7, यानी ऑड वाला केस है। ये वाला पेपर देख लो, नहीं समझ में आ रहा है तो ये एन की वैल्यू आ रही है 7 जो कि ऑड वाला केस है, यानी ये, ये दोनों चीज़ें बनेंगी आपकी, ठीक है। क्वेश्चन में पहले कह ही दिया था। अब एसिमेट्रिकली के केस में नंबर ऑफ इमेजेस पता लगाओ, सिमेट्रिकली के केस में नंबर ऑफ इमेजेस पता लगाओ। तो बेटा एसिमेट्रिकली के केस में जितनी एन की वैल्यू होती थी उतनी ही नंबर ऑफ इमेजेस हो जाती थी, ठीक है। एसिमेट्रिकली के केस में नंबर ऑफ इमेजेस कितनी होंगी बताइए, एन के बराबर। एन की वैल्यू कितनी है ऊपर, 7 है, राउंड ऑफ करने के बाद, ठीक है। और दूसरे केस में क्या होगा आपका, सिमेट्रिकली पूछ रहा है तो लिख रहे हो सिमेट्रिकली, सिमेट्रिकली। तो इस केस में बेटा नंबर ऑफ इमेजेस कितनी हो जाएंगी बताना। सिमेट्रिकली के केस में नंबर ऑफ इमेजेस कितनी हो जाती थी, N minus one, N minus one, तो सेवन माइनस वन कर देंगे तो आंसर कितना आएगा, 6 आ जाएगा। क्लियर है अच्छे से? ओके स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.